हेलो नमस्कार दोस्तों, आज हम जिस बीमारी के बारे में चर्चा करने वाले हैं इसने हमारे को बहुत ही फिक्र में डाल दिया है। जैसा कि आपको थंबनेल में लाल कलर की आंख दिख रही है, उसी के बारे में आज अपन चर्चा करने वाले हैं। बोले तो कंजक्टिवाइटिस या Eye Flu. सर इस बीमारी के बारे में क्या लक्षण है, सर इस बीमारी के क्या बचाव है, सर इस बीमारी का अपन घरेलू उपाय कैसे कर सकते हैं, इन सारे प्रश्नों का उत्तर आपको इस वीडियो में मिलने वाला है। अगर आप आम नागरिक है या फिर किसी कंपटीशन की तैयारी कर रहे हैं तो ये दोनों के लिए इम्पोर्टेंट होने वाला है वीडियो। शुरू से एंड तक इस वीडियो को जरूर देखिएगा तथा अपने रिश्तेदारों अपने दोस्तों को शेयर कीजिएगा। तो दोस्तों इसके अंदर आपकी आई यानी कि आँख लाल कलर की हो जाती है तथा आपके आँखों से जो ये तरल पदार्थ होता है वाइट कलर का या फिर पीले कलर का ये आने लगता है तथा दोस्तों आपकी आंखों में सूजन आने लगती है। तो दोस्तों अपन इसको शुरू करते हैं और समझते हैं। तो कंजक्टिवाइटिस, सबसे पहले अपन इसको समझते हैं कि कंजक्टिवाइटिस क्या होता है। तो दोस्तों हमारी आंख के ऊपर एक पारदर्शी झिल्ली होती है जिसे कंजक्टिवा कहा जाता है। कंजक्टिवा का इन्फेक्शन हो जाना कंजक्टिवाइटिस कहलाता है। दोस्तों ये वायरस ज़्यादा फैलने के कारण इसको फ्लू कहा गया और इस बीमारी आँख की है इसलिए इसे आई कहा गया। तो दोस्तों इसे मिक्स करके क्या कहा गया, Eye Flu. यह बीमारी विषाणु और जीवाणु दोनों से देखने को मिल रही है। बीमारी का मुख्य कारण वातावरण परिवर्तन है, यानी कि दोस्तों कहीं जगहों पर बारिश आ रही है, कहीं जगहों पर बाढ़ का प्रकोप है, तो बदलता मौसम बदलता वातावरण के कारण यह बीमारी फैल रही है। अगर किसी जगह बा-, बाढ़ नहीं आ रही या फिर बारिश नहीं हो रही है तो समझो उसको Eye Flu नहीं है। अगर उसको Eye Flu नहीं है तो यह समझो कि वहाँ बाढ़ नहीं आ रही है। इस बीमारी के लक्षण, तो दोस्तों इस बीमारी का लक्षण है, पहला लक्षण आंखों का रंग लाल होना। इस प्रकार दोस्तों आपको फोटो में दिख रहा होगा कि आंखों का लाल रंग होना इस बीमारी का लक्षण है। आंख का भारी होना, आंख में सूजन आना, आंख में खुजली होना, वह आंख से आंसू या तरल पदार्थ का बाहर निकलना। जो आपको ये येलो कलर का तरल पदार्थ दिख रहा है इस प्रकार का इसमें होता है। तो दोस्तों यह थे आपके बीमारी के लक्षण। आगे हम बात करते हैं बचाव के लिए इलाज व घरेलू उपाय। दोस्तों पहला इसका उपाय है पानी को हल्का हल्का गुनगुना उबालकर आंखों को साफ करें। दूसरा उपाय है आंखों को रगड़ना नहीं चाहिए। यदि आपको आई ब्लू हो गया है, आंखों में सूजन आ रही है, आंखों का रंग लाल हो रहा है तो आपको आंखों को रगड़ना नहीं चाहिए। नॉर्मली भी आपको आंखों को नहीं रगड़ना चाहिए। तीसरा उपाय है आंख पर काला चश्मा लगा लेना है। यदि आपको आई ब्लू हो गया है आई, तो आपको क्या करना है कि आंखों पर काला चश्मा लगा लेना है। चौथा उपाय है आंखों में लेंस का प्रयोग नहीं करना चाहिए। जो भी कंपटीशन की तैयारी कर रहे हैं या फिर आम नागरिक है, अगर वो आँखों में लेंस का प्रयोग करते हैं तो eye flu होने पर आप आँखों पर लेंस का प्रयोग नहीं करें। अगर आपको ज़्यादा ही तकलीफ हो रही है और दोस्तों अगर ये हो गया है तो आप डॉक्टर के पास नहीं जाना चाहते हैं तो नॉर्मली आप कौन सी दवाई ले सकते हैं, मॉक्सीफ्लॉक्सिन। कौन सी दवाई ले सकते हैं आप, ये मॉक्सीफ्लॉक्सिन वाली दवाई ले सकते हैं। छठा है दोस्तों, इसके अंदर आपको धुंधला दिखे तो डॉक्टर को अवश्य दिखाना चाहिए। और दोस्तों सातवां है, मोतियाबिंद का ऑपरेशन हो तो डॉक्टर को ही दिखाए। अगर आपको दोस्तों eye flu हो गया है और आपके मोतियाबिंद का ऑपरेशन हुआ है तो आपको डॉक्टर को ही दिखाना चाहिए। आगे हम बात करें इस बीमारी से बचाव, तो दोस्तों इस बीमारी से बचाव कैसे किया जाए। पहला है, अपने हाथों को साफ रखें। दोस्तों हमेशा अपने हाथों को साफ रखना चाहिए। दूसरा है, शुद्ध पानी से आंखों को धोते रहे। तीसरा है, किसी की दूसरे की चीज़ों का उपयोग नहीं करना चाहिए। जैसे कि दोस्तों अगर आप कहीं कंपटीशन की तैयारी कर रहे हैं, आपका रूममेट है, आपने उसका टुवाल ले लिया, उसने आपका रुमाल ले लिया, तो इस प्रकार आपको उपयोग नहीं करना चाहिए किसी दूसरों की चीज़ों का। अगर आप घर में भी रह रहे हैं या आप फैमिली में चार मेंबर है, पांच मेंबर है, तो आपको सबको अलग-अलग टावेल, अलग-अलग रुमाल का उपयोग करना चाहिए। चौथा है, साफ़ सुथरा वातावरण रखें। दोस्तों आपके कमरे की हालत, आपके घर की हालत सभी साफ़ सुथरी रहनी चाहिए। भीड़ भाड़ वाले क्षेत्रों में नहीं जाए। दोस्तों अगर आप कहीं काम है, कहीं जाना चाहते हैं तो सुरक्षा से जाए, अगर काम नहीं है तो आप भीड़ भाड़ क्षेत्रों में नहीं जाए। इस प्रकार दोस्तों आप इस बीमारी से बचाव कर सकते हैं तथा अपने आप को तथा अपनी फैमिली को सुरक्षित रख सकते हैं। अगर दोस्तों आपको वीडियो अच्छा लगा है तो आप चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा तथा अपने दोस्तों तथा रिश्तेदारों को वीडियो को ज़रूर शेयर कीजिएगा। और दोस्तों कमेंट बॉक्स में कमेंट करिएगा कि आपको यह वीडियो कैसा लगा। इसी प्रकार हम आपके लिए वीडियो लाते रहेंगे तथा आपको बीमारी से बचने के उपाय बताते रहेंगे। धन्यवाद दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।